नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी के आपके अपनी यूट्यूब चैनल प्रकास एजूटेक में गाईज यूपी स्कॉलर्शिप दोजा बीस तकी से डेटेट बहुत ही महतपूर सूचना सामने इनकल कर आई है करेक्शन फार्म की जो आखरी डेट है उसको लेकर एक बहुत ही महतपूर सूचना है खास कर यह स्टूडेंट्स के लिए और स्टेटर्स को लेकर क्या कुछ महतपूर सूचना आई है क्या कुछ अपडेट है सारी चीज़ों को वीडियो का अंदर बताने वाला हूँ साथ ही एक चीज़ आपको और बता दूँगा कि अगर अभी तक आप अपना स्कॉलर्शिप का स्टेटर्स करना नहीं जानते हैं तो आप कैसे अपना स्कॉलर्शिप का स्टेटर्स आसानी से चेक करेंगे साथ ही सभी छात्रों को क्या ज़रूरी काम करना है जिससे और क्य बेल आइकन को प्रिस की रहेंगे तो फिर इस वीडियो को स्टाट करते हैं तो गाइस सबसे पहले आपको अपना Chrome ब्राउजर ओपन करना है वहाँ पे टाइप करना है सरकारी जाप फाइंड जैसे आप वहाँ पे सरकारी जाप फाइंड टाइप करका सर्च मारेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटर्फिस सामने निकल कर आएगा जिस पर सिंपली आपको पहले वाले पर क्लिक कर देना है जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे आप देख सकते हैं कि आपके सामने एक नया पेज़ खुल चुका है जिसमें हर एक लेटेस्ट अप्डेट दी हुई है या फिर यूपी स्कॉलर्षिप की करेक्शन फॉर्म की बात हो सारी चीज़ों को यहां साब देख सकते हैं तो गाईस यहार हम लोग को देखना है यूपी स्कॉलर्षिप का स्टेटस 2020 का तो उसको लेकर एक क्या कुछ अप्डेट आई है सारी चीज़ों को देख लेते हैं उससे पहले मैं बता दूँ कि करेक्शन फॉर्म जो है वो सभी चात्रों का तो गाईस यहां से आप देख सकते हैं कि यसी काटेगरी के जो भी चात्र थे जिनका की एक से लेकर 10 फरवरी तक करेक्शन डेट था वो तीन से लेकर मात्र 6 फरवरी तक के लिए है गाईस आज आपको मैं बता दूँ आज का जो डेट है वो है 7 फरवरी 2021 और यहां पर के लिए ही आखिर डेट दिया गया वो भी मात्र 3 से 4 दिन के लिए ऐसा क्यों क्या यसी चात्रों के साथ यह सही हुआ है आप कमेंट करके जरूर बताएगा क्या आप इस लपेटे में आये हुए हैं अगर आये हों तो कमेंट करके बताना बिल्कुल भी ना भूलेगा और जो भी अधर कटेगरी के चात्र है उनका जो करेक्सम फार्म का जो आकरी डेट है वो एक फरवरी से लेकर दस फरवरी तक है लेकिन आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि जो करेक्सम फार्म का डेट है वो ज़रूर बढ़ने वाला है डेट कब तक कितना बढ़के जा तो यहां से हम गाइस देख लेते हैं कि फ्रेस या रिनुवा किसी भी कटेगरी क्या चेक कर लेते हैं हम यहां पर रिनुवा कटेगरी पर क्लिक करेंगे और जैसे इक क्लिक करेंगे आप पर सामने कुछ इस परकार का इंटरफेस खुल कराएगा जिसमें आपको अगे स्कूलरशिफ दिखाएगा जिसमें आपने स्कूलरशिफ का स्टैटस दिखाएगा इसमें आप देख सकते हैं कि कहीं कोई प्राबलम तो नहीं है कहीं स्कूरूटनी रिजल्ट आपका घरबड़ी तो नहीं है या फिर आपका इवाइडी इन बाली तो नहीं बता रहा है अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट का कखत पूच सकते हैं मैं सारी कमेंट करने से पर आप से सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले क्या कुछ के लिए कि करेक्शन फर्म कर डेट रहने वाला है तो फिर जैंघ्जर करने माद्रा फिर कि आऊ-थ का है